Hello students, welcome to the IMB Education. आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 11th biology का Chapter 3 plant kingdom का पार्ट 6, जहां पर हम Gymnosperm को कंप्लीट करेंगे। आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के लेक्चर से neet 2013 में, 15 में, 16 में, 18 में क्वेश्चन आ चुके हैं। आज के इस लेक्चर में हम टोटल 9 क्वेश्चन जो वो डिस्कस करने वाले हैं इन 4 ईयर्स से, तो यानी आज का लेक्चर जो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये जो क्वेश्चन है ये डायरेक्ट यहाँ से नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन, इनका लिंक भी है पिछले लेक्चर्स से। अगर आपने लास्ट वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक बार जरूर देख ले, तो आपको ये जितने भी क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो चलिए अब हम स्टार्ट करने वाले हैं Gymnosperm को। ओके, Gymnosperm, तो यहाँ पे जो आज हम पढ़ने वाले हैं मैं उसको एक बार समराइज कर देता हूँ। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि Gymnosperm जो क्या होते हैं, कहाँ पर मिल सकते हैं। फिर हम देखेंगे इनकी रूट, स्टेम, लीफ के बारे में क्या होता है, और फिर देखेंगे इनका रिप्रोडक्शन कैसा होता है। और फिर लास्ट में हम बात करेंगे लाइफ साइकिल की कि जो स्पोरोफाइट या गेमेटोफाइट कौन किस पे डिपेंड है, ओके, और कौन ज़्यादा एडवांस्ड है। तो ये सब कुछ इस लेक्चर के अंदर होने वाला है। ओके, तो हमारा जो ये फर्स्ट पैराग्राफ है Gymnosperm के अंदर, इसका हर एक लाइन, हर एक वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पैराग्राफ से भर भर के जो है वो neet में क्वेश्चन आए हुए हैं, यानी एक भी वर्ड जो है आप यहाँ पर मिस नहीं कर सकते। ओके, लाइन तो बहुत दूर की बात होती है, एक वर्ड भी जो है आप इसको मिस नहीं कर सकते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। द Gymnosperm, जिम्नो का मतलब होता है नेक्ट एंड स्पर्मा का मतलब होता है सीड, यानी वो सीड जो किसी भी चीज से कवर ना हो, दैट इज नेक्ट फुल्ली, जो नेक्ट सीड्स होते हैं उनको बोलते हैं क्या हम, Gymnosperm. ओके, अब यहाँ पे लिखा है are plants in which the ovules are not enclosed by any ovary wall and remain exposed, यानी यहाँ पर जो ओव्यूल्स होते हैं वो ओवेरी वॉल से जो है वो कवर नहीं होते हैं, पूरी तरह से एक्सपोज्ड होते हैं। तो आपके सामने ये देखिए इमेज का कंपैरिजन है, यहाँ पे एक है एंजियोस्पर्म यानी फ्लावरिंग प्लांट्स वाला और दूसरा है Gymnosperm. तो Gymnosperm में देखिए आपको ओवेरी वॉल देखने को नहीं मिल रही है, बट एंजियोस्पर्म में आपको ओवेरी वॉल देखने को मिल रही है। ये मेन डिफरेंस है। और ये ओवेरी वॉल जो होती है ये क्या बनाती है, फ्रूट बनाती है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए यहाँ पे जो सीड्स है वो पूरी तरह से नेक्ट है। ये जो सीड्स नेक्ट होते हैं वो both before and after fertilization दोनों टाइम रहते हैं, यानी जब तक फर्टिलाइजेशन ना हो उससे पहले भी जो ओव्यूल कवर नहीं होता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है उसके बाद भी जो वो ओव्यूल किसी भी चीज़ से कवर नहीं होता, यानी जो सीड्स बनते हैं वो पूरी तरह से नेक्ट होते हैं, इसीलिए उसको बोला जाता है gymnosperm. Okay, the seeds that developed after post fertilization are not covered, that is naked, क्योंकि जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है और ओव्यूल से सीड बन जाते हैं तो वो किसी भी चीज़ से कवर नहीं होते हैं, क्योंकि ओव्यूल्स जो होते हैं वो किस में कन्वर्ट होते हैं, वही तो सीड में कन्वर्ट होते हैं। तो यहाँ पे जो सीड होते हैं वो किसी भी चीज़ से कवर नहीं होते हैं, क्योंकि ओव्यूल जो था वो भी किसी भी चीज़ से कवर नहीं था, तो इसीलिए यहाँ पे जो सीड्स होंगे वो क्या होंगे, 100% नेक्ट होंगे।
ओके, आगे लिखा है इन्होंने कि Gymnosperm include medium size tree. जो Gymnosperm होते हैं उनके अंदर या तो मीडियम साइज के ट्रीज आते हैं या फिर टोल ट्रीज आते हैं, यानी बहुत ही टोल ट्रीज होते हैं, या तो मीडियम साइज के हो सकते हैं या बहुत ही ज़्यादा टोल हो सकते हैं, या फिर उसमें शर्ब्स हो सकते हैं। यानी इन्होंने कहा कि हर्ब्स यहाँ पर नहीं बात की इन्होंने, यहाँ पे हर्ब्स नहीं होते, तो हमें ये याद रखना है कि शर्ब्स होते हैं, मीडियम साइज ट्रीज और टोल ट्रीज होते हैं यहाँ पर। ओके, आगे इन्होंने लिखा है one of the gymnosperm the giant redwood tree Sequoia is one of the tallest tree species. यानी जो Gymnosperm की एक स्पीसीज है क्या, सिकोया। सिकोया जो होता है वो रेडवुड होता है, जायंट रेड वुड उसको बोलते हैं। एक्चुअल इमेज ये देखिए आपके सामने, यहाँ पे एक ह्यूमन का कंपैरिजन करके देखिए ये कितना बड़ा है। कहीं तो ऐसा होता है कि इसको बीच में से काट कर इसके बीच में से रास्ता तक बना दिया जाता है जहाँ से ह्यूमंस जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, इतना बड़ा होता है। रेडवुड क्यों बोला गया है कि यहाँ पे देखिए इसकी जो आपको स्टेम दिखाई दे रही है वो पूरी तरह से एक तरह से रेड कलर की दिखाई दे रही है, तो इसीलिए इसको बोला जाता है क्या, रेडवुड। इसका सिकोया स्पीसीज के अंदर ही आते हैं, बहुत ही टोल होते हैं और कंप्लीट इमेज आपको ये दिखाई भी दे रही होगी साइड में। ओके, बट ये इतना छोटा नहीं होता, ये बहुत बड़ा होता है, आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, काफ़ी बड़ा, बहुत ही बड़ा ट्रीज होता है इसे। ओके, बट इंटरेस्टिंग बात ये है कि यहाँ पे ये किसके अंदर आता है, Gymnosperm के अंदर आता है, यानी जिससे सीड प्रोड्यूस होते हैं वो पूरी तरह से नेक्ड होते हैं, कोई भी फ्रूट वगैरह इसके नहीं लगता है, ना कोई फ्लावर लगता है। आगे लिखा है रूट्स के बारे में। अब रूट्स के बारे में, जो स्टेम के बारे में, लीव्स के बारे में जो भी आएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर एक लाइन है, हर एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना, हर एक चीज़ को अच्छे से पढ़ना। The roots are generally tape root. यहाँ पर जो ज़्यादातर रूट्स मिलती है वो कैसी मिलती है, टेप रूट मिलती है। रूट हम मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर पढ़ेंगे, दो तीन टाइप की होती है। टेप रूट होती है आपकी, फाइब्रस एडवेंटियस रूट्स होती है। तो यहाँ पर जो ज़्यादातर मिलती है वो कौन सी मिलती है, टेप रूट मिलती है। Okay, roots in some genera have fungal association in the form of mycorrhiza. Bracket में एक चीज जो भी लिखी हुई है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो यानी कुछ ऐसे जेनरा है जिनमें जो है रूट्स जो है वो फंगल के साथ एसोसिएशन कर लेती है, यानी जो फंगस है वो उनके साथ जो रूट के साथ आकर लग जाता है उसको बोलते हैं हम माइकोराइजा। अगर रूट्स है हायर प्लांट्स की रूट के साथ अगर फंजाई लगी हुई है और वो उसको जो है न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करने में सहायता कर रही है, वो क्या बना लेता है उसको बोलते हैं माइकोराइजा। और ये जो माइकोराइजा है ये किस में मिलता है, पाइनस के अंदर मिलता है। पाइनस एक टाइप का Gymnosperm ही होता है। Okay, while in some other, बाकी कुछ ऐसे भी होते हैं लाइक साइकस। इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाइनस और साइकस का डिफरेंस बहुत ज़्यादा आते हैं neet में। तो देखिए पाइनस के अंदर माइकोराइजा है तो साइकस में क्या क्या मिलेगा, In some species, other species like Cycas, small specialized root called coralloid roots, यानी यहाँ पर जो साइकस होते हैं उसमें जो रूट्स होती है उनको बोलते हैं कोरेलॉइड रूट्स बोलते हैं, और वो क्या करते हैं, are association with the nitrogen fixing cyanobacteria, यानी जो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं जो साइनोबैक्टीरिया जैसे नोस्टोक एनाबेना वगैरह, तो यहाँ पर जो साइनोबैक्टीरिया थे जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं उनके साथ एसोसिएशन कर लेती है कौन सी रूट, कोरेलॉइड रूट, और ये किस में मिलती है, साइकस में मिलती है। पाइनस जो होता है वो फंजाई के साथ करता है, साइकस जो होता है वो साइनोबैक्टीरिया के साथ एसोसिएशन करता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज याद रखना। ओके, आगे स्टेम की बात करते हैं। यहां तक तो हुई रूट की बात, अब देखिए स्टेम भी लिखा हुआ है। The stem are unbranched that is in Cycas. Unbranch मतलब जो स्टेम होगी उसके एक भी ब्रांच नहीं होगी, कोई ब्रांच नहीं निकलेगी साइकस के अंदर। ओके, और ब्रांच्ड होती है पाइनस एंड सेड्रस के अंदर। जो पाइनस और सेड्रस Gymnosperm है वहां पर जो स्टेम निकलती है उसके अलग अलग ब्रांचेस निकलती है, बट साइकस में ऐसा नहीं है। एक्चुअल इमेज देखिए, ये साइकस की इमेज है। साइकस कई बच्चों ने इसे देखा भी होगा, गार्डन वगैरह अगर कहीं देखा होगा तो गार्डन में आपको साइकस मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये छोटा सा पार्ट, इसके लीव्स ही लीव्स लगी हुई है साइड में। ओके, तो यहाँ पे इसके अंदर जो कोई भी रूट्स की ब्रांचेज नहीं निकली है। बट अब देखिए एक्चुअल इमेज ये पाइनस की, पाइनस में देखिए यहाँ पर बहुत सारी क्या निकली हुई है, ब्रांचेज निकली हुई है। एक मेन ब्रांच, उसके आगे ब्रांचेज निकली हुई है स्टेम के। तो ये मेन डिफरेंस होता है स्टेम में। तो पाइनस और साइकस में वो भी डिफरेंस था, कहाँ पर, रूट्स के अंदर और स्टेम के अंदर भी डिफरेंस है, तो ये याद रखना। ओके, आगे लिखा है द लीव्स में बी सिंपल और कंपाउंड। जो लीव्स होती है वो सिंपल भी हो सकती है और कंपाउंड भी हो सकती है। सिंपल और कंपाउंड ये हम मॉर्फोलॉजी के अंदर बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। ओके, वहां पे अलग-अलग कंपाउंड भी अलग हो सकती है, पाइनेटली, पाल्मेटली। सिंपल लीफ ऐसा समझ लीजिए केवल सिंगल जो लीव्स निकलती है, कंपाउंड का मतलब एक साथ बहुत सारी लीव्स निकलती है। ओके, तो जो लीव्स होती है वो सिंपल भी हो सकती है और कंपाउंड भी हो सकती है। इन साइकस, साइकस के अंदर क्या होता है, the pinnate leaves persist for a few years. जो साइकस होता है वहां पर जो लीव्स निकलती है वो कौन सी होती है, पाइनेट लीव्स। मैंने कहा है हर एक वर्ड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। In Cycas the pinnate leaves जो होती है वो कुछ सालों तक रहती है, उसके बाद जो वो वहां से गिर जाती है। तो इन्होंने लिखा है in Cycas the pinnate leaves persist for a few years, कुछ ही सालों तक जो है वो साइकस के अंदर लीव्स रहती है। ओके, आगे देखिए the leaves in gymnosperm. Okay, अब Gymnosperm के बाकी अदर प्लांट्स के लीव्स की बात करें, leaves in gymnosperm are well adapted to withstand extreme of temperature, humidity and wind.
यानी ये जो एनवायरमेंटल कंडीशन होती है अलग अलग, कहीं पे टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है, कहीं पे ह्यूमिडिटी कम ज़्यादा होती है, कहीं पे विंड की स्पीड कम ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर जो Gymnosperm के अंदर जो लीव्स है इन सभी एक्सट्रीम एनवायरमेंटल कंडीशन को बहुत आसानी से अडेप्ट कर लेता है और उसके हिसाब से जो वो ग्रो करता है। किसकी लीव्स? Gymnosperm की लीव्स। ओके, आगे लिखा हुआ है in coniferous the needle like leaves. Okay, जो कोनिफेरस होते हैं उनमें जो लीव्स होती है वो कैसी होती है? नीडल लाइक होती है। क्यों होती है? To reduce the surface area. जो सरफेस एरिया होता है इससे वो रिड्यूस्ड हो जाता है जब नीडल लीव्स होती है तो। आगे लिखा है their thick cuticle and sunken stomata also help to reduce water loss. यहाँ पे जो क्यूटिकल होता है किसके अंदर? कोनिफेरस के अंदर, वो ज़्यादा थिक होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है और स्टोमेटा भी थोड़ा सा संकन, थोड़ा छोटा होता है। तो ये भी क्या होता है, इससे ज़्यादा वाटर लॉस नहीं होता है क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा वाटर प्रेजेंट नहीं है। जहाँ पे कोनिफेरस प्लांट ग्रो होते हैं वहाँ पे ज़्यादातर वाटर की कमी होती है। तो वहाँ पे उसी अकॉर्डिंग इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है कि कैसे एनवायरमेंटल कंडीशन जो है उसके हिसाब से वो अडेप्ट हो जाती है लीव्स, ताकि वो बहुत अच्छे से ग्रो कर पाए। ओके, अब हम केवल एक ही लाइन और रीड करेंगे और फिर उसके बाद जो है वो बहुत सारे क्वेश्चन हम करने वाले हैं। तो वो हमारी इंपॉर्टेंट लाइन जो है वो ये है, the gymnosperm are heterosporous, they produced haploid micro and megaspore. याद रखना जो Gymnosperm होते हैं वो हेटेरोस्पोर्स होते हैं। इससे पहले वाले में हमने पढ़ा था होमोस्पोरस और हेटेरोस्पोर्स दोनों होते हैं, किसके अंदर? टेरिडोफाइट्स के अंदर। ओके, बट Gymnosperm में कैसे हैं? केवल और केवल हेटेरोस्पोरस है, यानी टू टाइप के स्पोर मिलते हैं, एक स्मॉल होता है, एक लार्ज होता है, एक मेल होता है, एक फीमेल होता है। ओके, तो अभी जो हम करने वाले हैं वो है सबसे पहला क्वेश्चन neet 2016 का, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। यहाँ पे पूछा गया है सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, यानी हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन दिया है Salvinia, Ginkgo and Pinus all are gymnosperm. Salvinia हमने लास्ट लेक्चर में देखा था, साल्विनिया किसके अंदर आता है? साल्विनिया आपके टेरिडोफाइट्स के अंदर आता है, तो वो Gymnosperm में नहीं हो सकता। ऑप्शन बी दिया गया sequoia is one of the tallest tree. Option C दिया गया the leaves of gymnosperm are not well adapted to the extreme of climate. And option D दिया गया gymnosperm are both homosporous and heterosporous. तो ऑप्शन डी देख लीजिए, Gymnosperm जो बोथ होमोस्पोरस हेटेरोस्पोरस, जी नहीं, Gymnosperm केवल क्या होते हैं? हेटेरोस्पोरस होते हैं। ऑप्शन सी देख लीजिए, the leaves of gymnosperm are not well adapted to extreme. अभी पढ़ा था कि वेल अडेप्टेड होती है, इन्होंने कहा है नॉट वेल, इसीलिए बोला है हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। और ऑप्शन बी है sequoia is one of the tallest tree, redwood giant tree जिसे हमने पढ़ा था, इमेज भी एक्चुअल इमेज भी हमने देखी थी, तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन वापिस neet 2016, बट ये फेज 2 का क्वेश्चन है।
यहाँ पे लिखा हुआ है coniferous are adapted to tolerate extreme environmental condition because of. अभी देखा था कोनीफेरस जो ज्यादातर मरुस्थलीय एरिया में ग्रो होते हैं, तो वहां पे इन्होंने पूछा कि उनमें क्या होता है। ऑप्शन ए दिया है broad hardy leaves, option B दिए गए सुपरफिशियल स्टोमेटा, ऑप्शन सी दिए गए thick cuticle and option D दिया गया था प्रेजेंस ऑफ वेसल्स। ओके, तो यहाँ पे अभी अभी हमने पढ़ा था कि इन कोनीफेरस क्या होता है। सबसे पहले तो सरफेस एरिया को डिक्रीज किया जाता है, ओके, और थिक क्यूटिकल होते हैं और संकन स्टोमेटा होते हैं। तो थिक क्यूटिकल किसके अंदर होता है? कोनीफेरस के अंदर होता है। डायरेक्ट ncert का कॉपी पेस्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट neet 2018 का क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। ये हम पहले वाले में भी डिस्कस किया था। Which one of the following statement is correct, यहाँ पे पूछा गया कि स्टेटमेंट करेक्ट कौन सी है। ऑप्शन देख लीजिए, horsetail and are gymnosperm, option B है Selaginella is heterosporous while Salvinia is homosporous, ovules are not enclosed by ovary wall in gymnosperm and option D है stems are usually unbranched in both Cycas and Cedrus. तो यहाँ पे ऑप्शन डी देखिए, stem are usually unbranched in both Cycas and Cedrus. इन्होंने कहा कि स्टेम जो है वो दोनों में ही अनब्रांच्ड होती है। जी नहीं, सेड्रस के अंदर हमने देखा था पाइनस और सेड्रस के अंदर क्या होती है, ब्रांच्ड होती है। Okay, ovules are not enclosed by ovary wall in gymnosperm, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ए और बी ऑप्शन हम लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। ओके ओके, अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है वो है neet 2013 का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा गया besides paddy fields cyanobacteria are also found inside the vegetative part of, यानी एक तो पेडी फील्ड्स के अंदर साइनोबैक्टीरिया देखने को मिलते हैं, इसके अलावा किसके अंदर हमें जो वेजिटेटिव पार्ट यानी जो रूट स्टेम लीफ जो रिप्रोडक्शन ना करती हो उस वेजिटेटिव पार्ट के अंदर भी हमें साइनोबैक्टीरिया देखने को मिल सकते हैं। ऑप्शन दिया इन्होंने पाइनस, साइकस, इक्विसिटम, सिलोटम। तो अभी देखा था पाइनस के साथ जो होता है वो फंगस जो है वो माइकोराइजा के एक फॉर्म बनता है, बट साइकस के अंदर हमने देखा था नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है वो साइकस के अंदर रूट्स के अंदर वेजिटेटिव पार्ट इन्होंने बोला तो रूट्स वेजिटेटिव पार्ट में आता है, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी साइकस। साइकस के अंदर हमने देखा था साइनोबैक्टीरिया होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी हमारा neet 2013 से है। अगर आपने लास्ट लेक्चर्स देखे हुए हैं तो आपसे ये क्वेश्चन हो जाएगा। Read the following statement and answer the question which follow them. यहाँ पे हमें स्टेटमेंट दी गई है, फोर स्टेटमेंट। फर्स्ट है in liverworts mosses and ferns gametophyte are free living. Option second statement है sorry gymnosperm and some ferns are heterosporous. Third statement है sexual reproduction in Fucus, Volvox and Albugo is oogamous. And option fourth है the sporophyte in liverworts is more elaborate than that in mosses. फिर अब दिया गया how many of the above statement are correct, हमें बताना है कि यहाँ पे टोटल कितनी स्टेटमेंट करेक्ट है।
तो फर्स्ट स्टेटमेंट देख लेते हैं, in liverworts mosses and ferns gametophyte are free living. जी हाँ, हमने पढ़ा था कि लीवरवर्ट्स और मोसेस जो ब्रायोफाइटा के अंदर आते हैं और फर्न्स के अंदर भी जो गेमेटोफाइट होता है वो पूरी तरह से फ्री लिविंग होता है। Okay, gymnosperm and some ferns are heterosporous. जी हाँ, हमने देखा था कि Gymnosperm जो होते हैं वो पूरी तरह हेट्रोस्पोरस है और कुछ फर्न्स यानी कुछ ऐसे टेरिडोफाइट वो क्या थे, हेट्रोस्पोरस थे। ओके, थर्ड स्टेटमेंट है sexual reproduction in Fucus, Volvox and Albugo is oogamous. तो हाँ, फ्यूकस, वोल्वोक्स और अल्ब्यूगो के अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है वो कैसी होती है, ऊगेमसी होती है। फ्यूकस, वोल्वोक्स किसके अंदर आते हैं? ओके, ये आते हैं एल्गी के अंदर। तो हमने वहां पे भी देखा था कि ये क्या होते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऊगेमस होता है। फोर्थ स्टेटमेंट देख लीजिए, the sporophyte in liverwort is more elaborate than that in mosses. यानी जो स्पोरोफाइट होता है वो लीवर के वर्ड के अंदर ज्यादा इलेबोरेट होता है देन दी मोसिस, बट ऐसा नहीं है, इसका उल्टा होता है। Sporophyte in mosses is more elaborate than that in liverworts. ये साफ साफ ncert ने लाइन लिख रखी है, तो जो फोर्थ स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड क्या है, करेक्ट है। तो हमसे पूछिए कितनी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो यहाँ पे थ्री स्टेटमेंट करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। वापिस neet 2013 का है, Cycas and Adiantum resemble each other in having. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको करेक्ट आंसर नहीं आता तो बाकी आंसर आप कैसे हटा सकते हो। बहुत ही ध्यान से इस क्वेश्चन को देखना। Cycas and Adiantum resemble each other in having, यानी साइकस और एडियंटम कह रहे हैं कि वो कैसे एक दूसरे से एक साथ होते हैं, क्या उनमें समानता आपको देखने को मिलेगी। तो साइकस जो होता है वो किसके अंदर आता है, Gymnosperm. एडियंटम जो आता है वो किसके अंदर आता है, टेरिडोफाइट्स के अंदर आता है। अब ऑप्शन देख लेते हैं, सीड्स, मोटाइल स्पर्म, कैम्बियम और वेसल्स। ऑप्शन फर्स्ट देखिए सीड्स, तो टेरिडोफाइट के अंदर सीड नहीं होते हैं, बिल्कुल भी नहीं होते हैं। तो एडियंटम जो टेरिडोफाइट्स होता है तो उसके अंदर सीड नहीं होते, ये रिजेंबल नहीं करेगा। अब डायरेक्ट चलते हैं हम ऑप्शन डी पे, क्योंकि मैं आपको दिखा रहा हूँ ऑप्शन हटाते कैसे हैं। यहाँ पे लिखा है वेसल्स, तो देखिए एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स जो Chapter पढ़ेंगे हम, वहां पर हम पढ़ेंगे tissue, simple tissue, complex tissue, और कॉम्प्लेक्स टिश्यू के अंदर हम पढ़ेंगे जाइलम, जाइलम के अंदर आती है वेसल, और वहां पे साफ साफ लिखा है in gymnosperm vessels are not present, यानी Gymnosperm के अंदर वेसल्स होती ही नहीं है। तो अगर वेसल्स होती नहीं है तो एडियंटम और साइकस के अंदर रिजेम्बलेंस हो ही नहीं सकती है। सी स्टेटमेंट देख लेती है कैम्बियम। कैम्बियम क्या करता है, आपका सेकेंडरी ग्रोथ कराने में वर्क करता है। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कैम्बियम, जी नहीं, कैम्बियम सेकेंडरी ग्रोथ होती नहीं है साफ साफ Gymnosperm के अंदर। तो यहाँ पर जो कैम्बियम है वो भी नहीं आएगा, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ साइकस में, Gymnosperm में और टेरिडोफाइट्स में तो बिल्कुल भी नहीं होती है। तो ए सी और डी हट जाते हैं, तो आंसर आ जाता है मोटाइल स्पोर। अगर आपको करेक्ट आंसर नहीं पता है और बाकी तीन ऑप्शन आपको पता है तो इस तरह से आप उन तीनों को हटा के वैसे आंसर निकाल सकते हो। ओके, आपका लास्ट जो मोटिवेशन होता है, जो लास्ट जो आपको वर्क करना होता है वो आपको करेक्ट ऑप्शन ही निकालना होता है, चाहे आपको कैसे भी आए।
ओके, तो अगर ncert में नहीं लिखा है फिर भी देखिए बाकी चीज़ें ncert में लिखी है, उस हिसाब से आप इसका आंसर निकाल सकते हो। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने अभी तक किए हैं, बाकी क्वेश्चन अभी हम करेंगे। तो यहाँ पे अभी तक टोटल 6 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। ओके, तो यहाँ तक अभी तक हमने डिस्कस कर चुके हैं कि यहाँ पे 2 टाइप के स्पोर होते हैं, एक माइक्रो एंड एक मेगा स्पोर। जो माइक्रो होगा वो मेल होगा और जो मेगा होगा वो फीमेल होगा। The two kind of spore are produced within the sporangia that are borne on the sporophyllus, which are arranged spirally along the axis to form an legs or an compact strobili or cones. यहाँ पर इसको समझिए, इन्होंने कहा कि दो टाइप के स्पोर्स बनते हैं। ओके, किसके अंदर बनेंगे वो? स्पोरेंजिया के अंदर। जो स्पोर बनेंगे वो हमेशा किसके अंदर बनेंगे? स्पोरेंजिया के अंदर बनेंगे। लास्ट लेक्चर के बारे में भी इसमें डिस्कस कर चुके हैं। That are borne on sporophyllus. Sporophyllus यानी जो लीव्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। फिलस कहीं आए आप समझ लेना कि वो किससे रिलेट कर रहा है, वो थोड़ा लीव्स से रिलेट कर रहा है। तो स्पोरोफिलस, स्पोरोफिलस, फिलस में यानी हम लीव्स की बात करें तो जो स्पोर लगेंगे वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर पे लगेंगे, लीव्स के ऊपर लगेंगे। Which are arrange in spirally, एक दूसरे के साथ स्पाइरली अरेंज्ड होंगे। ओके, और एक कॉम्पैक्ट फॉर्म बना लेंगे, बहुत ही मतलब बड़ी सी फॉर्म बना लेंगे, जिसे बोलते हैं हम क्या, कॉन्स बोलते हैं, या आप इसे बोल सकते हो स्ट्रोबेली, कॉम्पैक्ट स्ट्रोबेली। एक्चुअल इमेज यहाँ पे देखिए, ये प्लांट्स के साथ ये क्या लगे हुए हैं, बड़े बड़े स्ट्रॉबेरी कॉन्स लगे हुए हैं। ओके, यहाँ पे क्या है, ये स्पोर्स बनेंगे, male spore, okay, female spore, ये सब कुछ बनेंगे, यानी गेमेट्स वगैरह यहाँ पे बनेंगे। ओके, अब जो स्ट्रॉबेली है, ये जो स्ट्रॉबेली अभी हमने एक्चुअल इमेज देखी थी, बियरिंग माइक्रोस्पोरोफिलस एंड माइक्रोस्पोरेंजिया, यानी माइक्रोस्पोरोफिलस यानी उस वो जो मतलब एक लीफ लाइक जो स्ट्रक्चर था उसके ऊपर जो माइक्रोस्पोरोफिलस है, यानी वहां पे माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे जहाँ पे आपके माइक्रोस्पोर बनेंगे, यानी आप इसे ये बोल सकते हो कि यहाँ पे मेल गेमीट बनेंगे। आर कॉल्ड माइक्रोस्पोरेंजिएट, उसको क्या बोलते हैं हम, माइक्रोस्पोरेंजिएट बोलते हैं, या फिर उसे आप बोल सकते हो मेल स्ट्रोबेली। मैंने बता दिया जहाँ पे माइक्रो आ जाए उसके समझ लेना यहाँ पे क्या है, क्योंकि ऊगेमस है तो ऊगेमस में जो माइक्रो होते हैं वो स्मॉल होते हैं, मेल जो होते हैं वो क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं। तो यहाँ पे क्या बनेगा, मेल स्ट्रॉबेली बनेगी। ओके, ये चीज आपको क्लियर है। The microspore developed into a male gametophyte. जो अभी माइक्रोस्पोर है, जो मेल जो स्पोर है वो किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है, मेल गेमेटोफाइट। गेमेटोफाइट यानी हैप्लोइड होगा, यानी ये गेमीट्स की बात कर रहा है। Which is highly reduced and is confined to only a limited number of cells. याद रखना ये line, limited number of cells. NEET 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है, बट इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पे हम बात करेंगे किसके बारे में, एंजियोस्पर्म के बारे में। बट ये लाइन आप उस टाइम भी याद रखना।
तो हाईली रिड्यूस्ड होते हैं कौन से, मेल गैमेटोफाइट, बहुत कम नंबर उनमें मिलते हैं, लिमिटेड नंबर से मिलते हैं। ओके, इन्होंने नहीं बताया कितने सारे मिलते हैं, बट लिमिटेड नंबर से मिलते हैं। ओके, आगे इन्होंने लिखा है this reduced gametophyte is called pollen grain. और ये जो अभी मेल गैमेटोफाइट बना है उसको हम बोलते हैं क्या, पोलन ग्रेन उसको हम बोलते हैं। तो मेल हमेशा बनाएगा क्या, पोलन ग्रेन ही बनाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर हम इनका पूरा पार्ट में अच्छे से डिस्कस करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर, कि जो आपके कैसे बनते हैं, पोलन ग्रेन कैसे बनते हैं, उनमें कौन सी डिवीजन होती है, क्या होता है, ये सब कुछ अच्छे से डिस्कस करते हैं। वही उससे थोड़ा सा रिजेबलेंस यहाँ पर है। ओके, और हमारा नेक्स्ट चैप्टर भी वही है, sexual reproduction in flowering plants, वही हम करेंगे। तो वहाँ का बहुत सारा सा लिंक है, क्योंकि चीज़ें जो लिंक है हम उसी हिसाब से चैप्टर भी करते रहेंगे। आगे लिखा है the development of pollen grain take place within the microsporangia. और जो ये पोलन ग्रेन है उनका डेवलपमेंट कहाँ पे होता है, उसी माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर होता है। ओके, अब यहाँ से एक क्वेश्चन आया हुआ है neet 2018 में, आउट ऑफ एनसीईआरटी है, डरने की कोई बात नहीं है, एक दो क्वेश्चन हमेशा आते हैं। ओके, तो कभी किसी चैप्टर से, अभी तक हमने जितने देखे प्योर एनसीईआरटी थे, एक क्वेश्चन एनसीईआरटी से आ भी जाए अगर 8-9 में से तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो neet 2018 का क्वेश्चन है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। ये क्वेश्चन पूछा गया, winged pollen grain are present in, यानी वो पोलन ग्रेन जहां पे ऐसे विंग्स होते हैं वो किस में मिलते हैं, मैंगो, साइकस, मस्टर्ड या फिर पाइनस में। तो यहाँ पे देखिए जो पाइनस होता है ना, पाइनस, पाइनस के अंदर हमें विंग्ड पोलन ग्रेन मिलते हैं और ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है पाइनस का। कैरेक्टरिस्टिक फीचर यानी पाइनस के अंदर हमेशा विंग्ड पोलन ग्रेन देखने को मिलते हैं। अब ऐसा नहीं है कि इन पोलन ग्रेन्स के जो वो विंग्स निकल चुके हैं बर्ड्स की तरह और ये अपने आप उड़ के कहीं भी जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर क्या होता है, दो लेयर होती है हमेशा पोलन ग्रेन पे, एक एक्साइन और एक इंटाइन। तो यहाँ पर जो पोलन ग्रेन होते हैं वहाँ पे जो एक्साइन होती है वो थोड़ी सी ऐसे डेवलप हो जाती है, ऐसा लगता है जैसे कि वो वहाँ पे विंग्स है। एक्चुअल इमेज आपके सामने है, देखिए पोलन ग्रेन की यहाँ पे विंग्स दिखाए गए हैं। ओके, तो यहाँ पे ये दिखाया भी गया है और ऐसे जो होता है वो स्ट्रक्चर ऐसे कुछ दिखाई देते हैं, तो उसको बोलते हैं क्या, इसीलिए इनको बोल देते हैं विंग्ड पोलन ग्रेन। याद रखना ये कौन सी लेयर है, एक्साइन लेयर है, बाहर वाली लेयर है पोलन ग्रेन की, और ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है किसका, पाइनस का। ओके, तो पाइनस के अंदर विंग्ड पोलन ग्रेन हमें देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं। यहाँ पे हमने पोलन ग्रेन की बात कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं क्वेश्चन वगैरह सब। अब आगे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है the cones bearing megasporophylls with ovules और मेगास्पोरेंजिया, यानी ओव्यूल्स को यहाँ पे मेगास्पोरेंजिया बोला गया है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे कहा है कि जो कोन्स के अंदर मेगास्पोरोफिलस होते हैं, ओके, वो क्या होते हैं, वहां पे क्या होता है, ओव्यूल्स होते हैं, मेगास्पोरेंजिया होते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, आर कॉल्ड मेगास्पोरेंजिएट या फिर फीमेल स्ट्रॉबेरी भी आप उनको बोल सकते हो। ओके, और उनको क्या बोल सकते हो आप, फीमेल स्ट्रॉबेरी भी बोल सकते हो।
आगे लिखा है द मेल और female cones on strobili may be borne on the same tree. Important है ये चीज, इंपॉर्टेंट है। इन्होंने कहा है मेल और फीमेल जो है वो दोनों सेम ट्री पे हो सकते हैं। अगर सेम ट्री पे होंगे तो कौन सी कंडीशन होगी, मोनोइशियस या डायोइशियस? यहाँ पे कंडीशन क्या होगी, मोनोइशियस होगी, यानी एक ही घर के अंदर हमें मेल और फीमेल दोनों मिल जाएंगे। तो पाइनस के अंदर कौन सी कंडीशन होती है, मोनोइशियस होती है, याद रखना। हावेवर इन साइकस, देखो वापिस पाइनस और साइकस के बीच में डिफरेंस आ चुका है। In Cycas the male cones and megasporophylls are borne on the different trees, यानी जो मेल और फीमेल जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट ट्रीज पर होते हैं। किसके अंदर, साइकस के अंदर, यानी डायोइशियस, दो घर होंगे अलग अलग, मेल का अलग फीमेल का अलग, तो यहाँ पे कंडीशन कौन सी होगी, डायोइशियस होगी। ये चीजें आप याद रखना, मोनोइशियस और डायोइशियस वाली। ओके, यहाँ पे साइकस और पाइनस में डिफरेंस आते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये भी आ सकता है। आगे लिखा है the megaspore mother cell is differentiated from one of the cell of the nucellus. जो मेगास्पोर मदर सेल होता है वो डिफरेंशिएट कर लेता है न्यूसिलस में। The nucellus is protected by a envelope and the composite structure is called an ovule. अब जो यहाँ पे आपका न्यूसिलस है वो बाहर से कवर हो जाता है किससे, ओव्यूल से। ओके, ओव्यूल जो है, न्यूसिलस जो है वो किससे प्रोटेक्ट होता है, ओव्यूल से प्रोटेक्ट होता है। और वहां पे न्यूसिलस के अंदर क्या होंगे, आपके फीमेल गैमेट्स होंगे। The ovule are borne on the megasporophyllus. जो ओव्यूल होते हैं क्यों, कहाँ पे बनेंगे वो, मेगास्पोरोफिलस, क्योंकि फीमेल गैमेट है वहां पे, ये फीमेल का पार्ट है, तो यहाँ पे ये बनेगा भी इस पे मेगास्पोरोफिलस, यानी फीमेल पार्ट पे ये बनेगा। Which may be cluster to form the female cone, और ये एक साथ इकट्ठे होते जाते हैं और क्या बन जाता है, फीमेल कोन्स बन जाते हैं, यानी बहुत सारे जो ओव्यूल्स होंगे वो एक साथ इकट्ठे हो जाएंगे और फीमेल कोन्स बन जाएगा। एक्चुअल इमेज ये आपके सामने दिखाई दे रही है, ऐसे बहुत सारे हैं, ये एक नहीं है, सिंगल नहीं है, ऐसे बहुत सारे इकट्ठे हुए हैं यहाँ पे। तो ये पूरा एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बन चुका है, क्लस्टर सा बन चुका है, फीमेल कोन इसको बोलते हैं। The megaspore mother cell divide meiotically. जो मेगास्पोर मदर सेल है वो कैसे डिवाइड होता है, वो मियोटिकली डिवाइड होता है, यानी मियोसिस होता है, रिडक्शन डिवीजन होता है। रिडक्शन डिवीजन तब होता है जब हमें डिप्लॉइड से हैप्लॉइड बनाना हो, तब क्या होता है, मियोसिस होता है, रिडक्शन डिवीजन होता है। और यहाँ पे कितने फिर मेगास्पोर बनती हैं, टू फॉर्म फोर मेगास्पोर। यहाँ पे कितने मेगास्पोर बन जाते हैं, चार मेगास्पोर बन जाते हैं। ये सभी चीजें जो अभी पढ़ रहे हैं, ये हम जब पढ़ेंगे sexual reproduction in flowering plants के अंदर, वहां पे भी यही सारी चीजें आएगी। वहां पे देखेंगे मेगास्पोर मदर सेल में डिवाइड हो गए मियोटिक डिवीजन में, फोर मेगास्पोर बनेंगे, तीन डिजनरेट हो जाएंगे, एक फंक्शनल रहेगा। ओके, तो ये सब कुछ हम कहाँ पे पढ़ेंगे, sexual reproduction in flowering plant के अंदर भी पढ़ेंगे। यहाँ पे ये बहुत ज्यादा रिजेम्बलेंस है।
One of the megaspore enclosed within the megasporangium. यहाँ पे इन्होंने बोला जो चार बन रहे हैं उसमें से केवल एक मेगास्पोर इनक्लोज्ड होता है मेगास्पोरेंजियम के अंदर, तीन डीजनरेट हो जाते हैं। ओके, यही सेम ऐसा ही होता है एंजियोस्पर्म के अंदर भी। Developed into a multi cellular female gametophyte. और जब ये जो आपका मेगास्पोरेंजियम जो बना है, जो ओव्यूल बना है, ये मल्टी सेलुलर फीमेल गेमेटोफाइट बोलते हैं, यानी मल्टी सेलुलर है, एक सिंगल सेल नहीं है यहाँ पे अभी तक। That bear two or more archegonia, इसके पास दो या दो से ज्यादा जो है वो आर्चिगोनिया हो सकते हैं। आर्चिगोनिया किसको बोलते हैं हम? फीमेल सेक्स ऑर्गन को हम बोलते हैं। ओके, यानी जो आपका फीमेल गेमेटोफाइट जो बना है उसके पास दो या दो से ज्यादा जो है वो क्या होते हैं, फीमेल सेक्स ऑर्गन होते हैं। The multicellular female gametophyte is also retained within megasporangium. जो आपका फीमेल गेमेटोफाइट बना है वो कहाँ पर रिटेन रहेगा, वो मेगास्पोरेंजियम के अंदर ही रिटेन रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं लाइफ साइकिल की कि स्पोरोफाइट और गेमेटोफाइट कौन किस पे डिपेंड होता है Gymnosperm के अंदर। Unlike bryophyte and pteridophytes in gymnosperm the male and female gametophyte do not have an independent free living existence. यानी ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट के अंदर जो था वो गेमेटोफाइट बिल्कुल फ्री लिविंग था, किसी पे डिपेंड नहीं था। बट Gymnosperm के अंदर ऐसा नहीं है। Gymnosperm के अंदर जो मेल और फीमेल गेमेटोफाइट है वो डिपेंड है स्पोरोफाइट के ऊपर। ओके, ये चीज आप याद रखना क्योंकि स्पोरोफाइट जो वो यहाँ पे ज्यादा डोमिनेंट है। They remain within the sporangia retained on the sporophyte. वो स्पोरेंजिया में रहते हैं और स्पोरोफाइट के ऊपर ही रहते हैं, यानी वो स्पोरोफाइट पे डिपेंड है मेल और फीमेल गेमेटोफाइट किसके अंदर, Gymnosperm के अंदर। Okay, the pollen grain is released from the microsporangium. जो पोलन ग्रेन होते हैं वो कहां से रिलीज होते हैं, माइक्रोस्पोरेंजियम से रिलीज होते हैं, अभी पढ़ा था। They are carried in air currents and come in contact with the opening of the ovule borne on the megasporophyll. अब ये इंपॉर्टेंट लाइन है, they are carried in air currents, यानी यहाँ पे जो पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है, एयर के द्वारा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे इंसेक्ट वगैरह ज्यादा नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि यहाँ पे इनके पास फ्लावर वगैरह नहीं लगते हैं तो वो अट्रैक्ट भी नहीं होंगे इंसेक्ट। तो यहाँ पे ज्यादातर जो होते हैं पोलन ग्रेन ट्रांसफर यानी पोलिनेशन जो होता है वो ज्यादातर किसके द्वारा होता है, एयर करंट्स के द्वारा होता है, एयर के थ्रू होता है। ओके, आगे लिखा है the pollen tube carrying the male gamete grows toward the archegonium in the ovule and discharge their content near the mouth of the archegonium. फिर वहां पे वही है जो एंजियोस्पर्म में होता है, यहाँ पे जो है वो पोलन ट्यूब निकलती है, पोलन ट्यूब पहुंचती है आर्चिगोनियम के पास। ओके, और वहां पर उस जो निकाल दिया जाएगा मेल गेमेट जो वो पोलन ट्यूब के थ्रू कहाँ पे छोड़ दिया जाएगा, निकालकर फीमेल गेमेट के पास छोड़ दिया जाएगा, दोनों में फ्यूजन होगी और वहां पे क्या होगा, following fertilization zygote developed into an embryo and the ovule into the seed, these seeds are not cover. Okay, और यहाँ पे ये जो सीड्स हैं वो कवर नहीं होते हैं, ओव्यूल जो है वो सीड में कन्वर्ट हो जाता है, जाइगोट जो है वो एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है।
एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, यहाँ पे जो एंडोस्पर्म बनता है वो हैप्लोइड होता है। यहाँ पे जो एंडोस्पर्म बनेगा वो कैसा होगा, हैप्लोइड होगा। किसके अंदर, Gymnosperm के अंदर। मोस्टली जो एंडोस्पर्म होता है वो कैसा होता है, हैप्लोइड होता है Gymnosperm के अंदर। ओके, अभी हम वापस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे neet 2013 का एक और क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which one of the following is a correct statement. यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। ऑप्शन ए है pteridophyte gametophyte as is protonemal and leafy stage. Option B है in gymnosperm female gametophyte is free living. Option C है antheridiophore and archegoniophore are present in pteridophyte. And option D है origin of seed habit can be traced in pteridophytes. तो देख लीजिए सभी ऑप्शन देख लीजिए। पहला ऑप्शन है pteridophyte gametophyte has a protonemal and leafy stage. Protonemal leafy stage mosses के अंदर आया था यानी ब्रायोफाइट, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Gymnosperm के अंदर फीमेल गेमेटोफाइट फ्री लिविंग होती है, जी नहीं, वो डिपेंड होती है स्पोरोफाइट, इनकरेक्ट है। Antheridiophore and archegoniophore are present in pteridophyte, जी नहीं, एंथ्रीडियोफोर और आर्चिगोनियोफोर जो होते हैं वो ब्रायोफाइट्स में मिलते हैं, ना कि टेरिडोफाइट में, इनकरेक्ट है। Origin of seed habit can be traced in pteridophyte, हमने लास्ट में देखा था कि सीड हैबिट जो है वो स्टार्ट होती है टेरिडोफाइट पे, पर सीड नहीं बन पाते हैं। तो इन्होंने भी यही कहा है कि ओरिजिन कहाँ से स्टार्ट हो जाता है, यानी सीड हैबिट बनने की कोशिश कहाँ से स्टार्ट होती है, क्या वो टेरिडोफाइट से होती है? जी हाँ, तो यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा answer option D. Next question देख रहे हैं वो है neet 2015 का जो एग्जाम हुआ था, बाद में उसको कैंसिल कर दिया गया था क्योंकि वहाँ पे पेपर लीक हो गया था, फिर दोबारा से एग्जाम लिया गया था। तो यहाँ पे देखिए neet 2015 के अंदर जो क्वेश्चन आया था जो कैंसिल हुआ था, वहाँ पे क्वेश्चन है in which of the following gametophyte is not independent free living, यानी इनमें से कौन सा ऐसा जहाँ पे गेमेटोफाइट जो वो फ्री लिविंग नहीं होता है। ऑप्शन है Pteris, Pinus, Funaria and Marchantia. तो देखिए टेरिस, ओके, टेरिस किसके अंदर आया था आपका, टेरिस आया था टेरिडोफाइट, फ्यूनेरिया और मार्केंशिया ब्रायोफाइट। तो यहाँ पे ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट में अभी देखा था कि गेमेटोफाइट जो होता है वो इंडिपेंडेंट होता है, फ्री लिविंग होता है, बट इन्होंने पूछा है नॉट इंडिपेंडेंट. तो अभी पढ़ा था Gymnosperm यानी पाइनस के अंदर जो वो ऐसा कुछ भी नहीं होता, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी पाइनस। और एक ये ncert की इमेज है, यहाँ पर देखिए Gymnosperm के अंदर हम साइकस और पाइनस की एक्चुअल इमेज पहले ही देख चुके हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है गिंको। गिंको जो प्लांट आता है वो किसके अंदर आता है, वो आता है हमारा Gymnosperm के अंदर। तो यहाँ पे देखिए ए बी सी ऐसे करके neet के अंदर क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पे देखिए ये जो ये वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं हम ड्वार्फ शूट, ये जो लॉन्ग वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं हम लॉन्ग शूट। बट सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं ये फ्रूट्स जैसे लग रहे हैं, बट ये एक्चुअल में सीड्स है, क्योंकि Gymnosperm के अंदर जो है वो फ्रूट्स नहीं होते हैं, सीड्स होते हैं। ओके, एक्चुअल इमेज भी अभी आपको ये स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। ये जो आपको राउंड कलर में दिखाई दे रहे हैं फ्रूट जैसे, ये फ्रूट्स नहीं है, ये एक्चुअल में क्या है, ये सीड है, कंप्लीट सीड ही है। ओके, तो ये चीज़ भी आप याद रखना।
ओके, तो यही सब कुछ था आज की वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।